हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से आपके लिए लेके आई हूँ। देखिए बचे हुए ना पीसेस थे मेरे पास छोटे छोटे तो उससे ना मैंने एक रेक्टेंगल पीस बनाया और उसके बाद इस सिर्फ एक रेक्टेंगल पीस से ना मैंने बनाया बहुत ही प्यारा सा sling bag. तो इस तरीके का sling bag आज मैं बनाने वाली हूँ। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ एक रेक्टेंगल पीस चाहिए, सिर्फ एक कट लगाना है। एक बड़ी zipper pocket आगे की तरफ है, जिपर के साथ ये बैग मैंने बनाया है। बहुत ही ईजी है इसे बनाना। अगर आपको थोड़ी बहुत भी सिलाई आती है ना तो आराम से आप इस बैग को बना सकते हैं। तो सिंपल, इजी और आसान तरीके से आज हम इस sling bag को बनाना सीखेंगे। तो देखिए अंदर की तरफ कितना ज़्यादा स्पेस है और बाहर की तरफ एक यहाँ पे zipper pocket है। तो सिर्फ कपड़े का एक रेक्टेंगल पीस चाहिए, बचे हुए छोटे-छोटे पीसेस हो ना आपके पास अगर कपड़े के, तो उससे भी आप इस बैग को बड़े आराम से बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं। तो देखिए एक रेक्टेंगल पीस मैंने यहाँ पे लिया है। ये रेक्टेंगल पीस भी ना छोटे-छोटे पीसेस को जॉइन करके मैंने दिखाया बनाया है, आपको ना जोड़ दिख रहा होगा बीच में। अ, नीचे लाइनिंग ली है, अ, बीच में प्लास्टिक वाली बोरी और सबसे ऊपर ये जो मैंने पीस रेडी किया है ना ये रखा है। इसके मेजरमेंट है 10.5 इंच इंटू 17 इंच। इसको ना हमें सिलाई लगा के रेडी करना है और जो भी एक्स्ट्रा था उसे ना साइडों से मैं कट कर लूंगी। तो सिंपल सा 10.5 इंच इंटू 17 इंच का ना एक रेक्टेंगल पीस मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया है। उसके बाद ना आपको इसे फोल्ड करना है, साइडों से ना इस तरीके से स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ देना है। तो देखिए एक पैर का स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ने के बाद ना यहाँ पे हम ना इसका बेस बनाएंगे। तो स्टिचिंग का मार्जिन छोड़ने के बाद यहाँ से हमें लेना है 1.5 इंच इंटू 1.5 इंच का बॉक्स बनाना है और सेम ऐसे ही हमें ना दूसरी तरफ भी बनाना है। तो देखिए दोनों तरफ मैंने निशान लगा लिया। अब ना आप इसे इसी शेप में कट कर लीजिए। उसके बाद ना हमें यहाँ ऊपर की तरफ से भी शेप देनी है। तो मार्जिन छोड़ने के बाद यहाँ से हमें ना हमें एक इंच पे निशान लगाना है। दोनों तरफ से ना हमें इसी तरीके से शेप देनी है। इसे ना आपको तिरछा मिलाना है और इसे कट कर लेना है। ऐसा करने से ना इसकी शेप बहुत अच्छी आती है। तो दोनों तरफ से देखिए मैंने सेम शेप दे दी है। अब हमें क्या करना है, अब ना हम इसमें zipper pocket बनाएंगे। तो यहाँ से हमें दो इंच का निशान लगाना है और इसी निशान पे आपको कट कर लेना है। अब यहाँ पे हम जिप लगाएंगे। तो जिप की सीधी तरफ देखिए इस तरीके से रखनी है और पूरा लंबाई में ना सिलाई लगानी है। उसके बाद पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लीजिए। फिर इसे दूसरी तरफ रखना है, सिलाई लगानी है और पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है, बैठने वाली सिलाई। तो यहाँ पे हमारी जिप अटैच हो गई। अब अंदर की तरफ ना पॉकेट बना लेते हैं। तो एक बड़ा सा रेक्टेंगल पीस ले लिया मैंने, इसके बराबर होना चाहिए पूरा।
यहाँ से हम फोल्ड कर देंगे नीचे की तरफ से और ना पूरा इसी शेप में हम इस पे सिलाई लगाएंगे। देखिए पिनअप करके पूरा पे ना इस पे सिलाई लगा लीजिए। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा कट कर लीजिए। तो हमारी यहाँ पे देखिए एक प्यारी सी zipper pocket बन के रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब इस पे ना स्ट्रैप लगा, ऊपर की तरफ जिप लगाते हैं। तो सेम वैसे ही जिप पे सिलाई लगानी है, ऊपर बैठने वाली सिलाई लगानी है। फिर जिप को दूसरी तरफ रखना है, सिलाई लगानी है। यहाँ पे बैठने वाली सिलाई लगाने के लिए ना आपको जिप को ओपन करना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए मैंने पिन लगा दी ताकि रनर ना हमारा बाहर ना निकले। और फिर इसे आपको इस तरीके से खोल लेना है और देखिए ऐसे ना आपको सिलाई लगा लेनी है पूरा लंबाई में। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। हम इसमें ना स्ट्रैप ज्वाइन करेंगे। तो जितनी भी एक्स्ट्रा जिप है ना उसे हम पहले कट कर लेते हैं। उसे बराबर कर लीजिए। अब स्ट्रैप मैं यहाँ पे ना रेडीमेड यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें ना कपड़े को फोल्ड करके सिंपल वाली स्ट्रैप भी बना सकते हैं। और स्ट्रैप की लंबाई ना आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने 35 इंच ली है। आपको जितना बड़ा ये sling bag बनाना ना इसके हिसाब से स्ट्रैप की लंबाई को बढ़ा सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसके बीच में एडजस्टर डाल के ना इस स्ट्रैप को एडजस्टेबल भी बना सकते हैं। तो स्ट्रैप को मैंने दोनों साइड से अटैच कर लिया है। अब बैग को हम अंदर की तरफ को फोल्ड कर लेते हैं और दोनों ना साइडों वाली सिलाई लगा लीजिए पहले। साइडों वाली सिलाई लगाने के बाद ना यहाँ पे है ना हम पाइपिंग से इसे फिनिश कर लेंगे। तो बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ ना हमारा ये बैग रेडी हो जाएगा। तो दोनों तरफ देखिए पाइपिंग से मैंने इसे फिनिश कर लिया है। अब हम इसका बेस बना लेते हैं। तो यहाँ से देखिए आपको पकड़ना है, सिलाई लगानी है दोनों तरफ से बेस की और उसके बाद पाइपिंग से आपको इसे फिनिश कर लेना है। तो हमारा बैग पूरा फिनिश हो चुका है। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और ये हमारा बैग देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा sling bag बन के रेडी हो चुका है। अगर आप कोई सिंपल सा sling bag बनाना चाहते हैं ना तो ये वाला डिजाइन ट्राई कर सकते हैं। तो एक zipper pocket आगे आ गई, काफी अच्छा इसका बेस बना है और काफी प्यारा इसका लुक आया है देखिए। तो छोटा सा प्यारा सा क्यूट सा sling bag हमारा रेडी हो चुका है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.